हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आइए आज हम लोग करने वाले हैं chapter 8 algebraic expression exercise 8.3। इससे पहले हम लोगों ने एक्सरसाइज 8.1 और 8.2 कर लिया है। चलिए इसको ख़त्म करते हैं। 8.3 छोटा सा और बहुत ही प्यारा सा एक्सरसाइज है, करना कुछ भी नहीं है, सिंपल सब्स्टिट्यूशन करना है। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या कहता है, if m equals to two है then find the value of m का वैल्यू क्या है टू। बस सिंपली इसमें सब्स्टिट्यूट करना है, m के जगह पे टू पुट करना है। ये जो दो ब्रैकेट आप देख रहे हैं इसके बीच में जब कोई साइन नहीं होता है तो वो मल्टीप्लाई का साइन होता है, माइनस फाइव, तो ये थ्री टू से क्या हुआ six minus five equals to one, बस हो गया, हो गया, सिंपल सब्स्टिट्यूशन है। यहाँ देखिए nine minus five into m का वैल्यू क्या है टू है, तो ये nine minus ten, nine minus ten क्या माइनस वन, माइनस वन हो गया। Three m square, three m square, m क्या है two, minus two into two और ये माइनस सेवन, तो यहाँ से क्या मिलेगा थ्री इंटू टू का स्क्वायर कितना four, minus four minus seven, three four से कितना twelve, minus four minus seven, फिर देखिए twelve minus minus four minus seven कितना minus eleven, twelve minus eleven कितना वन, बस आंसर आ गया आपका। उसी तरह देखिए एक और पार्ट है इसका, फाइव बाई टू एम, मतलब m को सब्स्टिट्यूट करना है आपको, five by two into m क्या है टू है, माइनस फोर, ये टू टू कैंसिल हो गया तो क्या बचा five minus four, five minus four कितना वन। बस इस तरह से देखिए क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। Question number two, if p is equals to minus two, similarly जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन किया, क्वेश्चन नंबर टू भी वही करना है। यहाँ पे p का वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करना है आपको माइनस टू से। आइए करते हैं, क्या है क्वेश्चन देखिए फोर पी, तो four into minus two plus seven, मतलब p को आपने माइनस टू से सब्स्टिट्यूट किया, four into minus two, four into minus two कितना माइनस एट प्लस सेवन, तो माइनस एट प्लस सेवन क्या होता है माइनस वन, बस ये पार्ट हो गया। इसी तरह देखिए माइनस थ्री, पी को किससे सब्स्टिट्यूट करना है आपको माइनस टू से, माइनस टू का square plus four into minus two plus seven, बस सिंपल सिंपल एकदम सिंपल है। आइए ये क्या है माइनस थ्री, माइनस टू का स्क्वायर कितना four, plus minus minus four two ज़ा एट प्लस सेवन, ठीक है, plus minus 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 twelve minus eight plus seven, minus twelve minus eight कितना minus twenty, minus twenty plus seven, फिर देखिए माइनस और प्लस क्या माइनस ट्वेंटी माइनस सेवन कितना थर्टीन, साइन किसका बड़ा है माइनस का। इसी तरह देखिए इसका third part, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है, माइनस टू, पी का वैल्यू क्या है? माइनस टू का cube, three into minus two का square plus four into minus two plus seven. आइए आगे इसको सॉल्व करते हैं। तो ये माइनस टू, माइनस टू का cube minus eight, minus two का square plus four, plus four, plus minus minus four two ज़ा एट प्लस सेवन, ठीक है, minus minus plus two eight ज़ा sixteen, plus minus minus three four ज़ा twelve, minus eight plus seven, simple. Sixteen minus twelve कितना? Sixteen minus twelve four, minus eight plus seven, four plus seven कितना? इलेवन, माइनस एट कितना? थ्री, बस आ गया खत्म। सो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, if a is equals to 2 and b is equals to minus 2, find the value of, वही सिंपल सब्स्टिट्यूशन करना है, यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं। आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का first part, a square plus b square, a का वैल्यू क्या है? टू, मतलब ये टू का स्क्वायर प्लस बी क्या है? माइनस टू, तो ये माइनस टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर क्या है? फोर, प्लस माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा? वो भी फोर, क्योंकि minus two into minus two क्या होता है? फोर होता है। तो ये फोर प्लस फोर क्या मिला आपको? एट मिला, बस सिंपल। यहां देखिए ए स्क्वायर, तो ये टू का square plus two into minus two plus minus two का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना? Four, plus minus minus two two ज़ा फोर, ठीक है, माइनस का square minus into minus plus, तो टू का स्क्वायर फोर। यहां देखिए plus four minus four cancel हो गया, तो क्या रह गया? प्लस फोर रह गया। यहां देखिए a square minus b square, a का वैल्यू क्या है? टू, तो ये टू का स्क्वायर, बी क्या है? माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना? फोर, माइनस टू का square four, four minus four zero. इस तरह से देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो गया। Number four, when a is equals to 0, b is equals to minus 1, then find the value of the given expression. इसमें भी वही करना है, सब्स्टिट्यूट करना है, a और b का वैल्यू इन एक्सप्रेशंस में पुट करना है और उसको सिंप्लीफाई करना है। एकदम सिंपल है, आइए करते हैं। नंबर वन देखिए क्या है, टू ए स्क्वायर, मतलब टू इंटू ए का वैल्यू क्या है? जीरो, तो ये जीरो का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, बी क्या है? माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, जीरो का square zero, zero into anything, zero into anything zero, तो ये पूरा पार्ट ही जीरो हो गया, छोड़ दीजिए। माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, ये प्लस वन, तो ये वन प्लस वन क्या मिला? टू मिला, हो गया। ए स्क्वायर, ए क्या है? जीरो, तो जीरो का स्क्वायर, ए बी मतलब जीरो इंटू बी, बी क्या है? माइनस वन, plus two, zero का square zero, zero into anything zero plus two, मतलब क्या मिला यहाँ से? प्लस टू। इतना सिंपल है। देखिए two a square b means two into a क्या है? जीरो, तो जीरो का स्क्वायर इंटू बी क्या है? माइनस वन, ये हो गया। प्लस टू इंटू ए क्या है? जीरो इंटू बी का स्क्वायर मतलब माइनस वन का स्क्वायर प्लस ए, ए क्या है? जीरो इंटू बी क्या है? माइनस वन, एकदम सिंपल। जीरो का square zero, zero into anything zero, zero into anything zero, zero into anything zero, zero plus zero zero, बस हो गया question number four. Question number five देखिए, if p is equals to minus ten, find the value of p square minus two p minus hundred. एकदम सिंपल, क्या है? P स्क्वायर, p क्या है आपका? माइनस टेन, तो ये माइनस टेन का square minus two into p, p क्या है? माइनस टेन माइनस हंड्रेड। ये आपने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया उस क्वेश्चन में, उस एक्सप्रेशन में। आगे क्या करना है, इसको सॉल्व करिए। माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया, टू टेन ज़ा twenty minus hundred, hundred plus twenty one twenty minus hundred कितना? ट्वेंटी, बस हो गया। आइए question number six, if z is equals to 10, find the value of z cube minus 3 in bracket z minus 10. काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए जो एक्सप्रेशन जिसमें आपको वैल्यू पुट करना है वो क्या है, z cube minus 3 in bracket z minus 10। ये है एक्सप्रेशन जिसमें आपको वैल्यू पुट करना है। वैल्यू क्या पुट करना है, z क्या है, 10 है, तो ये 10 का क्यूब माइनस थ्री, ये 10 माइनस 10, एकदम सिंपल। 10 का cube thousand minus three, ten minus ten zero, तो थ्री इंटू जीरो क्या होगा, zero. सो थाउजेंड माइनस जीरो, तो थाउजेंड माइनस जीरो कितना, थाउजेंड, बस खत्म। Question number 7, simplify the following expression and find the value when x is equals to 2. पहला काम क्या करना है आपको, इस एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना है, इसके बाद वैल्यू पुट करना है। आइए पहले सिंप्लीफाई करते हैं। पहला पार्ट देखिए क्या है, ये x है, ठीक है, प्लस सेवन, ठीक है, ब्रैकेट को रिमूव करना है। फोर इंटू एक्स क्या हुआ, four x minus five four था कितना, twenty, x plus four x कितना, five x, minus twenty plus seven कितना, माइनस थर्टीन। सिंप्लीफाई तो हो गया। अब क्या करें, वैल्यू पुट करना है। एक्स का वैल्यू क्या है, टू है, तो five into two minus thirteen मतलब टेन माइनस थर्टीन क्या मिलेगा, माइनस थ्री माइनस थ्री। ये पहला पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट देखिए, वैसे ही पहले सिंप्लीफाई करना है इसे, तो ये थ्री एक्स थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, Plus five x minus seven. Like terms के बीच प्लस माइनस होता है। Three x plus five x eight x हो गया, plus six minus seven minus one आ गया। सिंप्लीफिकेशन हो गया, वैल्यू पुट कर दीजिए। एक्स का वैल्यू क्या है, टू है, तो eight into two minus one क्या आएगा, sixteen minus one which is equals to fifteen. ये दो पार्ट हो गया। चलिए कॉपी करिए इसे। सेवन का थर्ड पार्ट देखिए, इसको सिंप्लीफाई करना है, फिर इसमें वैल्यू पुट करना है। तो क्या है ये, six x, six x, bracket के बाहर क्या है, फाइव, तो फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। फाइव इंटू एक्स कितना हुआ, five x minus five into two कितना, टेन हो गया। Six x plus five x, eleven x minus ten, simplification हो गया। आगे वैल्यू पुट करना है, एक्स का वैल्यू क्या है, टू है, eleven into two minus ten मतलब ट्वेंटी टू माइनस टेन, यहाँ से क्या मिला, ट्वेल्व मिला। वैसे ही पार्ट फोर जो है इसको भी सिंप्लीफाई करेंगे। फोर टू ज़ा eight x minus four into one four plus three x plus eleven, ठीक है। आगे देखिए eight x plus three x eleven x हो गया, इलेवन माइनस फोर कितना हुआ, सेवन, सेवन क्या प्लस सेवन क्योंकि प्लस बड़ा है। आगे क्या करना है, इस पे वैल्यू पुट करना है, इलेवन इंटू एक्स, एक्स कितना टू प्लस सेवन मतलब ट्वेंटी टू प्लस सेवन क्या मिलेगा, ट्वेंटी नाइन। इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट हो गया। सो क्वेश्चन नंबर एट, इसमें भी वही काम करना है, पहले एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना है, फिर उसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। और ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्या है एक्सप्रेशन देखिए, पहला two a minus two b minus four minus five plus a, इसमें लाइक टर्म्स क्या है, टू ए प्लस ए, क्या हो गया ये थ्री ए हो गया, माइनस टू बी ये आ गया, minus four minus five minus nine, इसको और फर्दर आप सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हैं। आगे क्या करेंगे हम लोग, इसमें वैल्यू पुट करेंगे, थ्री ए का वैल्यू क्या है minus one minus two into b, b क्या है आपका minus two minus nine, value substitute कर दिया आपने। फर्दर इसको सिंप्लीफाई करना है, three into minus one minus three minus minus plus two two four minus nine. अब यहाँ देखिए माइनस थ्री माइनस नाइन क्या हो गया, minus twelve plus four plus minus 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 eight, ये हो गया। आइए इसका सेकेंड पार्ट, इसको फर्दर पहले सिंप्लीफाई करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करना है तो ये two a square plus two a b plus three minus a b. अब इसमें देखिए लाइक टर्म्स क्या है, लाइक टर्म्स कुछ है, ये ए बी एक लाइक टर्म है, तो two a square plus two a b minus a b मतलब ए बी प्लस थ्री, ये सिंप्लीफिकेशन हो गया। अब आगे क्या करना है, इसमें ए और बी का वैल्यू पुट करना है। ए क्या है minus one, two into minus one का square plus minus one into b, b क्या है आपका माइनस टू प्लस थ्री, आगे देखिए, माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाता है, टू वन ज़ा टू, माइनस माइनस प्लस हो गया, टू वन ज़ा टू प्लस थ्री, इससे क्या आया, सेवन आया। इस तरह से ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गया। और पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक यू.